आज विद्धान सभा के लिए अतिहासिक दियान अपको इच्छतिस गड़ के लिए अतिहासिक और हमारे पत्रकार साजियों के लिए बहुत ही अश्मरनी दिन रहा है क्योंकि आज च्छतिस गड़ मीडिया कर्मी सुरक्षा विधेयक न केवल प्रस्तूत हुआ बलकि पारिद भी हुआ है हमारे पत्रकार साथी जो अपने जान जोकिम में डाल कर अंदुरीनी छेतरों में जाकर ख़बर लाते हैं बहुत सारे ऐसे लेख भी लिखते हैं जिससे उनको उनके परिवार के लोगों को खत्रा बढ़ जाता है साथी जनहानी साथ धनहानी की भी संभाना बन जाती है ऐसे में जितने भी हमारे पत्रकार हैं साथी जो अफिस में जो काम करते हैं वह भी और जो गावं में काम करते हैं उनके लिए भी आद्जमानता पत्र जारी करने का बलकि उसे रिजिट्रिशन कराने के जिसको अध्यमानता पत्र नहीं है और कोई प्रेस यदि कहता है कि यह हमारे साथ में हैं और जो लगातार उसमें छह मैने के अंदर में तीन लेक लिखे हों या इस्टोरी की हों ऐसे लोग हैं जिसको इस सुरक्षा मीडिया कर्मी सुरक्षा कानून के जायरे में लाया गया है, जाकि पत्रकारों के सुरक्षा हो सके, जिで उनके साथ कोई सासकी कर् fins चारी यरे दुरिभार करते हैं, या फिर उनकी सिकायत के लिए भी एक समीती बनी हैं, जिसको बहुत अधिकार संपन बनाया गया है, जो प्रधेस इस तर के होगा और उसम उसमें पत्रकार भी होंगे उसमें अधिकारी गंड भी होंगे तो वो सब मिल के च्छाय लोगों की समिती बनेगी जिसके माद्यम से उसे सुनवाई की जा सकेगी और आवशक निर्देश भी दे सकेंगे और दंड भी का प्रावधान है यदि उसे संतुच में हो तो अपील क देश में हिसकी चर्चा भी थी प्रदेश में हिसके बहुत दिनों से प्तिक्छा थी मैं इस औसर पर जश्टिस अपताब आलंग जी सुप्रिम कोड के सेवनृत नयाधिस अपताब जी के अध्यक्सता में एक प्रारूप समीती बनी थी जिसके सदस नैमुर्टी सेवनित त्रिमति अंजना प्रकास जी उचितम नहले के वरिष्ट अध्यवक्ता स्री राजो राम चंदरन जी वरिष्ट प्रतरकार आज हमारे बीच में नहीं लली सूर्जन जी स्री प्रकास दुबे जी मेरे सलाकार रुचिर गर्ग जी महाधिवक्ता विदिवाग के प्रमुक्सची पुलिस महानि देशक सभी इसके सदस थे और अनेक बैठके राज में और दिल्ली में करके विभिन संगठनों से चर्चा करके इसका प्रारूप बनाया गया और उसके बाद इसके को सौंपा गया विभाग ने लंबे विचार विमर्स करके इसको विधैक के रूप में विधैक के रूप दिया गया और इसे राजय पाल से अन्मति लेकर विधान सभा में प्रस्तूत किया गया और आज वो पारित हुआ है लेकिन दुरभाग ये है कि विपक्ष इसके लि दुर्भाग नहीं लिए किन कारण उसने लिए वो अलग बात है लेकिन कुल मिला कि जो उनकी मंसा थी अजाई चंद्राकाई जी बोलने खड़े भी हो गया लेकिन बात में उसके साथ ही उन्हें विठा भी दिया तो ये बहुत दुर्भाग जनक है कि ऐसे विधेयक जो मूल विधेयक है और पहली बार चत्तिजगर की विधान समय प्रस्तूत हुआ है तो इसमें अपने राय रखने थी जो नहीं हुआ ये बहुत दुर्भाग जनक है अलाकि सरोनोती से इस विधेयक को पारित किया गया